नमस्कार दोस्तों, welcome to Shiksha culture. आज के इस वीडियो में हम रेमदेसीविर इंजेक्शन के ऊपर कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं। आपके तमाम क्वेश्चंस के आंसर आज इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। तो रेमदेसीविर इंजेक्शन क्या है और ये कैसे काम करता है? तो रेमडेसिविर एक एंटीवायरल मेडिसिन है जो शरीर के अंदर वायरस के एक्सपेंशन को रोकती है। बेसिकली रेमडेसिविर का इन्वेंशन हेपेटाइटिस सी के ट्रीटमेंट के लिए कैलिफोर्निया की गिलेड साइंस ने 2009 में डेवलप किया था, लेकिन इस मेडिसिन का यूज़ हेपेटाइटिस के लिए हेल्पफुल नहीं रहा। बाद में इसका इस्तेमाल इबोला वायरस के इलाज में शुरू किया गया। तब से लेकर इस दवा का उपयोग कोरोना वायरस फैमिली के दो आप कह सकते हैं रोग जैसे Middle East respiratory syndrome MERS और severe acute respiratory syndrome SARS के उपचार के लिए किया जाने लगा। सबसे important question, remdesivir injection corona patient के ट्रीटमेंट के लिए किस तरह से काम करता है? तो किसी भी वायरस के अनुवांशिक सामग्री यानी जेनेटिक मटेरियल में डीएनए या आरएनए मौजूद होता है। कोरोना वायरस आरएनए वाला वायरस है। नोवल कोरोना वायरस यानी कोविड नाइन्टीन इंसानी कोशिकाओं के अंदर मौजूद एंजाइम की मदद से आरएनए पॉलीमर में अपनी कॉपीज़ तैयार करता है, यानी कि वह अपनी कॉपीज़ वहाँ पर डेवलप करने लगता है। रेमडेसिविर एंजाइम को रोक देता है, जो इंजेक्शन है वह ये कॉपीज़ को बंद कर देता है। अब कोरोना वायरस का जो एक्सपेंशन है वह पूरी तरह से रुक जाता है। इसी तरह धीरे धीरे जो कोरोना वायरस का रोग है या बीमारी है वह धीरे धीरे कम होने लगती है, क्योंकि कोरोना वायरस की जो कॉपीज़ हो रही थी, कोरोना वायरस जो मल्टीप्लाई हो रहा था वो सब अब रुक जाता है। तो इस रेमडेसिविर इंजेक्शन की मदद से हम कोरोना वायरस का जो एक्सपेंशन है उसे रोक पाते हैं। आइए अब हम जानते हैं भारत में कौन-कौन सी ऐसी कंपनियां हैं जो रेमडेसिविर दवा का इंजेक्शन बना रही हैं। तो भारत में रेमडेसिविर दवा को इंजेक्शन के रूप में कई कंपनियां बना रही हैं। इनमें डॉक्टर रेड्डीज की लैब है, जेडीएस कैडिला है, सिप्ला है, इसके अलावा हेटेरो लैब भी रेमडेसिविर इंजेक्शन बना रही है। अब एक क्वेश्चन डेफिनेटली आप सभी के माइंड में आ रहा होगा कि अचानक से इतनी ज़्यादा रेमडेसिविर इंजेक्शन की शॉर्टेज या कमी क्यों आने लगी। तो देश में कोरोना की जो सेकेंड वेव है इसके कारण जो कोरोना पेशेंट हैं उनकी संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। पिछले साल के अंत में कोरोना के नए मामलों में कमी आई, यानी कि दिसंबर 2020 के टाइम पर जो कोरोना पेशेंट थे उनके मामले कम देखने को मिल रहे थे। इससे जो रेमडेसिविर दवा का उत्पादन करने वाली कंपनियां थीं उन्होंने प्रोडक्शन कम कर दिया था। पिछले छः महीनों में भारत ने करीब 10 लाख से ज़्यादा रेमडेसिविर इंजेक्शन या रेमडेसिविर दवा है इसका एक्सपोर्ट अन्य देशों में कर दिया। अन्य देशों में भारत ने जो दवा है इसका निर्यात किया। इसका इम्पैक्ट ये हुआ, अभी प्रेजेंट कंडीशन में रेमडेसिविर इंजेक्शन को लेकर काफ़ी कालाबाजारी हो रही है, ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। अब जो रिज़ल्ट हमारे सामने है कि अब जो कोरोना के पेशेंट भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पर रेमडेसिविर इंजेक्शन की जो कह सकते हैं डिमांड, उसको पूरा करने के लिए सरकार को काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा है। भारत सरकार ने रेमडेसिविर इंजेक्शन की जो प्राइस थी, इसका जो दाम था, उसमें करीब 50% छूट दी है, कटौती की है। रेमडेसिविर मेडिसिन का कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकता है क्या? तो इसके चांसेस काफ़ी कम है। तो रेमडेसिविर के इस्तेमाल से लीवर प्रभावित हो सकता है, एलर्जी हो सकती है, ब्लड प्रेशर, हार्ट रेट में उतार चढ़ाव, खून का ऑक्सीजन लेवल कम होना, इस तरह बुखार वगैरह की समस्या देखने को मिली है कुछ केसेस में। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching. Have a great day.